हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है अबिदे के एंड वेलकम टू टेक सोर ओके क्या आप अपने आइफोन में OTG केबल की मदद से अपना पैंडराइफ कनेक करना चाहते हैं अपने आइफोन में क्या आप जाना चाहते हैं कि OTG Cable की मदद से अपने iPhone में pen drive कैसे connect करते हैं तो यह video आपके लिए है तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले आपको यह OTG Cable यह OTG Connector आपको market से खरीदना होगा यह OTG Connector है OTG Cable भी आता है आप वो भी उसकर सकते हैं लेकिन यह iPhone के लिए supported है तो यह थोड़ा सा महगा आता है यह मुझे मिला था 400 का आप Amazon से इसे buy कर सकते हैं या फिर flip card में भी आपको मिल जाता है Android का अगर आप लेंगे तो आपको यह सस्ता मिल जाता है बट अगर आप iPhone क लेंगे तो आपको इससे 300 से लेकर 500 की बीच में यह आपको आता है ठीक है इसके बाद आपको अपने pen drive को ले लेना है और इसमें connect कर लेना है इसमें connect कर लेते हैं हम हलके से अराम से connect करना है अब इसे हम अपने iPhone में यहाँ पर लगा देते हैं lightning port में ठीक है यह लग चुका है अब phone को आप unlock कर लें इसके बाद आपको देखिए सबसे पहले अपने file manager में चले जाना है यह रहा file manager open कर लेते हैं अब आपको यहाँ पर देखिए एक file दिखाई देगी no name की no name की देखिए अगर मैं इसे निकाल देता हूँ तो वो no name वाली file चली गई देख सकते हैं आप वापस से मैं अगर इसे inject कर देता हूँ तो कुछ ही seconds में अभी देखिए no name वाली file आ जाएगी देखिए यह आ गई तो हो सकते हैं यहाँ पर आपके जो pen drive का नाम हो send disk हो या जो भी हो वो लिक कर आ जाए तो यह हमारी pen drive है इसे आप open कर लें इसके बाद जो भी आपका data होगा आपको नहापन नजर आ जाएगा आप देख सकते हैं तो जो भी चीज आपको चाहिए जैसे photo हो video हो या कोई folder हो आप पूरा copy या move कर सकते हैं अपने phone में तो long press क करनी है इस तरीके से long press कर लें और copy या move कर लें example copy कर लेते हैं और फिर यहां से back जाते हैं और on my iPhone आपको अपने iPhone में copy करना है इस पे हो तो टेक्स्टोर को सब्सक्राइब शरू कर दें